नवस्कार दोस्तों बात करूंगा Just Money एप के बारे में Just Money में आपको Loan Offer मिलता है और आपको उता दू कि कई बार क्या होता है कि आप गलती से Loan को देखने के लिए कि उसमें इंटेस्ट कितना लग रहा है प्रोसेसिंग फीस आपका कितना लगेगा और आप कंटिन्यू करते चले जाते हैं और वो अकाउंट जो है वो एक्टिवेट हो जाता है मेरे साथ हो जुका है एक बार और एक कमेंट एक भाई का आया है वो अभी आपको दिखाने वाला हूं तो मुझे लगा कि उस पर वीडियो बना देना चाहिए चीजे क्लियर हो जाएंगी वहाँ पर उन वी एक्टिव हो गया था फिर मैंने भी नेक्स्ट मन्त में फोर्स क्लोज किया था लोन का तो अब इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं वीडियो पहली बार देखें तो लाइक अदेना चाहिए आपको बता दू कि जो ये लोन ओफर है आपको देखते देखते ही वो हो जाता है क्योंकि जेश्ट मनी में जब आप अकाउंट बनाते हैं तो वहाँ पर पहले ही या तो आप उनसे कोई सर्विस लेते हैं या पहले लोन ले लेते हैं तो आपके अगर चीज होगेरा कि जब आप लोन देख रहे होते हैं उस दोरान वो active हो जाता है तो ऐसा मेरे साथ हुआ था और मैंने 15,000 का loan देखा था कि वहाँ पर हो रहा है या नहीं और video बनाने के लिए ही मैंने देखा था मुझे requirement नहीं थी लेकिन वो loan जो है वो active हो गया था और उसके बाद उसमें processing fees लगे थी 900 रुपए की तो मैंने पूरा 900 रुपए processing fees प्लस जो amount मैंने लिया था next month में उसको force close कर दिया था force close charges यहाँ just money में आपको देखने को नहीं मिलता है force close charges side zero है इनका अभी भी side confirm नहीं हूँ अभी इस बात पे लेकिन जब मैंने किया था तब वहाँ पर जीरो था और वहाँ पर force close किया था processing fees cut के amount जो है वो आपको receive हो जाता है आपके अकाउंट में और पर पूरा one time payment आप करते हैं तो आपको वहाँ पर force close charges ना लग करके पूरा amount आप पे कर देते हैं तो आप जो loan है उसको close कर पाएंगे लेकिन ये next month करेंगे इस बारे में मैंने customer service भी ली थी customer support भी मैंने लिया था उनका ये कहना था कि अगर loan activate एक बार हो चुका है तो आप उसको option जो है आपके पास वो force close का ही है next month में आप उसको close कर सकते हैं आपको तादू कि जैसे ही loan active होता है तो आप थोड़ा रुख सकते हैं या आप वो loan का amount आ गया है तो आप थोगे दिन use कर लिजे लेकिन परनर दिन पहले loan जो EMI date है उससे पहले आप उसको force close कर दे ताकि आपका जो EMI है अगले महीने में ना लगे और force close करते हैं तो interest वगेरा आपको वहाँ पर नहीं लगता है यानिकि नहीं लगेगा force close अगर आप करते हैं तो और next month में जो मैं कह रहा हूँ क्योंकि पंदर दिन पहले आप उसको pay कर दिजे क्योंकि अब loan तो active हो गया है एक बार और जैसा कि कर्ष्मे करका भी कहना था कि आपका जो account है वो active हो चुका है तो आप उसको force close कर सकते हैं account ऐसा नहीं है कि वो close होगा अगर आपने एक बार active कर दिया है तो यानिकि यहाँ पर आपको processing phase जो आपकी लगेगी वो तो आप समझ ही लिजे कि आपको देना ही पड़ेगा और साथी साथ जो amount आपको receive हुआ है आप उसको 10-15 दिन यूज़ कर लिजे अगर आपको यूज़ करना है तो क्योंकि loan active हो गया है और साथी साथ अब वो आप force close चाहे उसी वक्त भी कर सकते हैं लेकिन क्या मतलब है उसी वक्त ही करने का क्योंकि एक बार active हो गया है amount आ चुका है तो आप उसको 10-15 दिना कर यूज़ कर सकते हैं तो कर लिजिए वरना अगर आप सोचते हैं कि कौन बाद में करेगा या headache रहेगा या याद रखना पड़ेगा तो उसी वक् लेकिन processing fees जो है वो आपकी नहीं वहाँ पर माफ होने वाली है या फिर नहीं ऐसा नहीं होगा कि आपको नहीं देना पड़ेगा या आप ऐसा नहीं होगा कि जो account loan जो active है उसको तुरेंट cancel किया जा सके या फिर उस loan को आप सोच हैं कि बंद हो जाए और जो processing fees वगयरा कट रही है वो ना कटे तो एक बार active होता है अभी यह मैं अपने practical experience के हिसाफ से बोल रहा हूं और customer support भी मैंने लिया था तो वहाँ पर भी मना ही किया गया था तो उसके हिसाफ से मैं आपको बता रहा हूं बाकि एक बार आप customer support से बात कर सकते हैं customer support इनका अच्छा है वहाँ प आपको समझ आ गया होगा कि आपको क्या करना है अगर जेस्ट मनी का लोन एक्टिव हो जाता है तो मिलते हैं अंगली वीडियो में इस वीडियो में इतना ही चैनल आप से बातचीत हो सकती है साधर टाइम ब्लॉग के नाम से एक YouTube चैनल और है वहाँ पर आपको ब्लॉग द